HI How Hello Everyone इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Classification of Bedford Codes इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें Bedford Codes क्या होता है उसका इंटोडक्शन दिया था इस वीडियो में मैं आपको बता रहाँ कि Classification of Bedford Codes गोके तो आएए चलते हैं Classification of Bedford Codes तो बैड़फोर्ड कॉर्ड्स are classified as following जैसा कि आप देख सकते हैं बैड़फोर्ड कॉर्ड्स उनको दो कैटेगरीज में divide किया गया है प्लैन फेस्ट, ट्विल फेस्ट तो बैड़फोर्ड कॉर्ड की दो कैटेगरीज हो गई सबसे पहले प्लैन फेस्ट एंड ट्विल फेस्ट अब प्लैन फेस्ट जो बैड़फोर्ड कॉर्ड होते हैं उनको हम classify कर सकते हैं टू टैप्स में on alternate picks and on pair of picks यह जब next videos में बनाऊंगा उसमें आपको दिखाऊंगा कि किस तरह pair of picks में बनाया जाता है किस तरह alternate picks में बनाया जाता है तब आपको समझ में आ जाएगा on alternate picks में जो बनाया जाता है plan faced bad food card उसमें wedded भी हो सकता है उसमें wedded वार्प भी हो सकता है and on pair of picks जो बनाया जाता है उसमें भी wedded वार्प हो सकता है अब पिल faced bad food card के बारे में आपको बता दूँ कि ये cable alternate picks पे बनता है इसमें pair of picks नहीं बनता है और इसमें alternate picks पे बनाने के बाद आप बार्प side में wedded बार्प भी डाल सकते हो तो this is the classification of badford calls Okay Standard Quality Particulars क्या क्या होते हैं अगर आपको badford card बनाना है तब थागे का count क्या ले सकते हैं Picks का count क्या ले सकते हैं Picks परेंज कितने ले सकते हैं EPI कितने ले सकते हैं वह यहां पर दिया गया है की Standard Quality Particulars वार्प 2 by 20 में यूज कर सकते हैं Weft 18 का यूज कर सकते हैं EPI 92 हो सकता है, PPI 82 हो सकता है The following constructional particulars are suitable for a cotton 12-faced badford cord अगर आपको 12 badford cord बनाने हैं तो barb 14 count का ले सकते हैं Weft 20s का ले सकते हैं EPI 86, PPI 78 These are the standard particulars for producing badford cords Okay, तो in particulars में change करके आप badford cords की different varieties भी बना सकते हैं Okay, thank you